तुम्हें पता है तुमसे कैसी खुशबू आती है?
मेरे नीचे से सेंट की खुशबू आ रही है। ये कैसी बकवास करते हो तुम?
तो दोस्तों, Cine Prime की web series Rajni Kaand season 2 के Episode 2 में हमने देखा कि रजनी और राहुल जब दोनों रजनी के केबिन में मजे कर रहे होते हैं, उसी वक्त तानिया आ जाती है और उन दोनों को कांड करते हुए खुली आंखों से देखकर आग बबूला हो जाती है और राहुल के गोटियों पर जोर से लात मारकर वहां से चली जाती है। उसके बाद रजनी मैडम का पति वहां आ जाता है और रजनी और राहुल को कांड करते हुए देख लेता है और वहीं पर Episode 2 खत्म हो जाता है। और अब Episode 3 के शुरुआत में दिखाया गया है रजनी का पति रजनी के केबिन में आता है और कहता है कम से कम दरवाजा तो बंद किया करो। तो रजनी कहती है शट अप, और अगले बार से ना दरवाजा नॉक किए बिना बिल्कुल अंदर मत आना, समझे। और कहती है मुझे पूरा हक है कि मेरा समय मैं किसके साथ बिताऊं और कब बिताऊं, और सारा मसला सुकून का है, फिर वो किसी प्ले बॉय के बाहों में आए या फिर शराब के बोतल में। ये सुनकर रजनी का पति अपना मुंह मायूस कर लेता है। रजनी कहती है तुम्हें कोई प्रॉब्लम है तो बोल दो, तो उसका पति इंसल्ट होकर वहां से चले जाता है। तो राहुल पूछता है ये आदमी कौन था? तो रजनी कहती है वो मेरा पति था। तो राहुल कहता है कि जब तुम आईना देखती हो तो खुद से नजरें कैसे मिला लेती हो, और ये तुम्हारा पति कैसा इंसान है, कुछ कहता क्यों नहीं तुम्हें, और तुम्हें अपने पति से ऐसे पेश नहीं आना चाहिए। तो रजनी कहती है हवस का नशा सबसे घातक होता है और सीधा दिमाग पर वार करता है, सोचने समझने का मौका नहीं देता, इंद्रियों को अपने वश में करके सिर्फ एक ही मंजिल नजर आने देता है, चरम सुख। और चरम सुख का एहसास, और चरम सुख तक पहुंचने के लिए काफी कुछ झेलना पड़ता है। बिना लाज के चरम सुख का एहसास सब रीति रिवाजों से परे है, तुम नहीं समझोगे। और फिर रजनी राहुल को न्यू कार की चाबी गिफ्ट करती है और कहती है अगर प्रेमिका उम्र से बड़ी हो तो बच्चों की तरह ख्याल रखती है, कोई गिफ्ट भी नहीं मांगती और आपातकालीन समय में मदद भी करती है। जाओ अब अपनी गर्लफ्रेंड का मूड ठीक करो, अगर मूड ऑफ है तो एक दबाओ और मूड अच्छा है तो उसके दोनों दबाओ। फिर राहुल केबिन के बाहर चले जाता है तो उसे रजनी का पति विनोद मिलता है। तो राहुल विनोद से कहता है सॉरी। तो विनोद कहता है क्यों बोल रहे हो सॉरी? तो राहुल कहता है अपनी बीवी किसी के हाथों में दिखाई देती है तब कैसे लगता है मैं समझ सकता हूँ। तो विनोद कहता है कोई बात नहीं, तुम पहले शख्स नहीं हो, शादीशुदा इंसान की मत मारी जाती है कि वो चाहकर भी दूसरी शादी नहीं कर सकता। फिर राहुल वहां से चले जाता है। फिर रजनी विनोद को आवाज़ देकर केबिन में बुला लेती है और कहती है मेरी प्यास अभी तक नहीं बुझी, जल्दी बुझाओ। तो बेचारा विनोद मुंह से रजनी की प्यास बुझा देता है। फिर नेक्स्ट सीन में दिखाया गया है राहुल तानिया के घर जाता है तो तानिया उस पर चिल्लाती है कि क्यों आए हो तुम यहाँ, जाओ उस रजनी के पास जाकर उसकी चूसो। सही कहते हैं लोग कि अगर चांद से भी प्यार करो तो पहले चेक कर लो कि उसके पीछे कोई ग्रह चक्कर तो नहीं खा रहे हैं। तो राहुल कहता है तुम बस स्ट्रेस ले रही हो, मैंने सुना है रतन तेल लगाकर करने से स्ट्रेस कम हो जाता है। तो तानिया कहती है मैं सीरियस हूँ, मजाक के मूड में नहीं हूँ। तो राहुल कहता है मैं भी सीरियस हूँ तुम्हारे प्यार में, और मैं रजनी के साथ जो कुछ कर रहा हूँ सब मजबूरी में कर रहा हूँ। तो तानिया कहती है वो तुमसे क्या जबरदस्ती कर रही है और तुम भी क्या जबरदस्ती मजे लूट रहे हो।
कम से कम झूठ तो मत बोलो। तो राहुल उसे सब कुछ बता देता है कि कैसे जब वो जॉब इंटरव्यू के लिए पहले दिन आया था और उसे कितने पैसों का कर्जा था, रजनी ने कौन सा सौदा उसके साथ किया, वो सब तानिया को बता देता है। तो तानिया को भी उस पर यकीन हो जाता है और राहुल कहता है कि अगर तुम कहो तो मैं जॉब छोड़ देता हूँ। तो तानिया कहती है, नहीं मत छोड़ो जॉब, तुम्हें ज़रूरत है। और दोनों गले मिलते हैं। फिर सुबह ऑफिस में तानिया और राहुल बातें करते हैं। राहुल कहता है, तुम्हें पता है रजनी मैडम का भी पति वैसे टाइप का इंसान है। तो तानिया कहती है, मुझे लगता है कि किसी ने उसे कहा है कि बीवी की गुलामी करने से उम्र लंबी होती है। और दोनों हंसने लग जाते हैं। उसी वक्त रजनी मैडम वहां आ जाती है और कहती है, मेरे कंपनी के शेयर्स काफ़ी ग्रो कर रहे हैं, इसलिए मैंने घर में छोटी सी पार्टी रखी है, तुम दोनों शाम में आ जाना। फिर शाम में तानिया और राहुल दोनों रजनी के घर में जाकर पार्टी सेलिब्रेट करते हैं। रजनी का पति और सभी लोग शैंपेन पीते हैं। तो रजनी राहुल से कहती है, आज की शाम बड़ी सुहानी है, जाओ तानिया को लेकर बेडरूम में जाओ और उसे सारी खुशियां दे दो आज, और बाथरूम में सब सामान रेडी है, जो चाहिए वो फ्लेवर लगाकर मजे लो। ये सुनकर तानिया और राहुल दोनों एक दूसरे के मुंह को देखते हैं और इसी के साथ Episode 3 खत्म हो जाता है। पता नहीं रजनी का कौन सा प्लान था ये सब सेटअप करने के लिए, जरूर इसमें भी कोई कांड छुपा हो सकता है, वो भी हम आने वाले एपिसोड में जान ही लेंगे। Rajni Kaand web series के पूरे एपिसोड की लिस्ट डिस्क्रिप्शन में दी गई है, आप देख सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। अगर आपको ये एपिसोड पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए और ऐसे ही वेब सीरीज के स्टोरीज एक्सप्लेनेशन वाले वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब कर दीजिए चैनल को। धन्यवाद।